नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश 18 फरवरी शनिवार दोपहर सवा एक बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। छोटी काशी में धूमधाम से मनाई जा रही है शिवरात्रि। राजस्थान के बाहर से खरीदे वाहनों के रजिस्ट्रेशन पर 50 फीसदी तक छूट। बस सारथी लगाने के लिए चीफ मैनेजर के लिए मांगी थी रिश्वत। राजस्थान में कांग्रेस के जिलाध्यक्ष मनोनीत करने की तैयारी और खाटू श्याम मेले में लगेगी रोडवेज की 30 अतिरिक्त बसें। और अब खबरें विस्तार से। विभिन्न योग संयोगों में महाशिवरात्रि का पर्व शनिवार को छोटी काशी जयपुर में धूमधाम से मनाया जा रहा है। मंगला आरती के साथ ही शहर के प्रमुख शिवालयों में बम बम भोले ओम नमः शिवाय के उद्घोष के बीच जलाभिषेक, दुग्धाभिषेक और पूजा अर्चना की भक्तों में होड़ है। बड़े शिवालयों के साथ ही छोटे मंदिरों में भक्तों ने व्रत रखकर पूजा अर्चना की है। जयपुर के चौड़ा रास्ता स्थित ताड़केश्वर महादेव, क्वींस रोड स्थित झारखंड महादेव, बनी पार्क के जंगलेश्वर महादेव, छोटी चौपड़ स्थित रोजगारेश्वर महादेव, झोटवाड़ा रोड स्थित चमत्कारेश्वर महादेव आदि शिवालयों में सुबह से ही श्रद्धालु उमड़ रहे हैं। राजस्थान सरकार की ओर से पेश किए गए बजट में वाहनों के रजिस्ट्रेशन और पुराने वाहनों के ट्रांसफर को लेकर टैक्स स्लैब में कई परिवर्तन किए गए हैं। दोपहिया और चौपहिया नए वाहन खरीदने तथा दूसरे राज्यों के पुराने वाहनों का यहां रजिस्ट्रेशन कराने पर पुरानी टैक्स स्लैब को कम किया गया है। इससे 100 सीसी तक के दोपहिया वाहन खरीदने पर अब वाहन की शोरूम कीमत का चार फीसदी ही रजिस्ट्रेशन चार्ज देना पड़ेगा। इससे 800 सीसी तक की कार खरीदने पर रजिस्ट्रेशन शुल्क के तौर पर करीब आठ हजार रुपये कम देने पड़ेंगे, जबकि डीजल कार खरीदने पर कम से कम बीस हजार रुपये की बचत होगी। एसीबी जयपुर की स्पेशल यूनिट द्वितीय इकाई ने भीलवाड़ा रोडवेज डिपो के चीफ मैनेजर परमवीर सिंह राणावत के लिए साढ़े आठ हजार रुपए की रिश्वत लेते एक दलाल को जयपुर में गिरफ्तार किया है। दलाल ने ये रिश्वत रोडवेज में चल रही सारथी योजना के तहत बस पर कंडक्टर लगाने के लिए मांगी थी। जयपुर एसीबी की इस कार्रवाई के बाद भीलवाड़ा एसीबी के राणावत के के सुशांत सिटी स्थित किराए के घर व रोडवेज बस कार्यालय में भी दस्तावेजों की तलाशी ली। एसीबी के एडीजी हेमंत प्रियदर्शी ने बताया कि एसीबी को चीफ मैनेजर के खिलाफ मासिक बंदी लेने की शिकायत मिली थी। राजस्थान के सभी जिलों के जिलाध्यक्ष भी रायपुर में 24 से होने वाले राष्ट्रीय अधिवेशन में शामिल होने जाएंगे, इसलिए अब जल्द ही इनकी घोषणा की जाएगी। कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा शुक्रवार को जयपुर पहुंचे। वे जिलाध्यक्ष सहित राजस्थान के एआईसीसी व पीसीसी के सहव्रत सदस्यों की नियुक्ति की अंतिम सूची तैयारी के संबंध में बैठकें कर रहे हैं। रंधावा को एयरपोर्ट से लेकर मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास सीएम निवास पहुंचे। सीएम अशोक गहलोत, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा और प्रभारी रंधावा शनिवार को भी इन सूचियों पर मंथन करेंगे। सीकर जिले में बाबा खाटू श्याम का लक्खी मेला 22 फरवरी से शुरू होने जा रहा है। मेले में सीकर जिले के अलावा राजस्थान ही नहीं बल्कि दूसरे राज्यों से भी श्रद्धालु आएंगे। ऐसे में यात्री भार को देखते हुए रोडवेज मेले के दौरान 30 अतिरिक्त बसें चलाएगा। रूट पर यात्री भार ज्यादा होने पर अतिरिक्त बसों का संचालन होगा। सीकर रोडवेज के कार्यवाहक मैनेजर नरोत्तम शर्मा ने बताया कि मेले में आने वाले दर्शनार्थियों को सुलभ व सुविधापूर्ण परिवहन सुविधा उपलब्ध कराने के लिए तीस अतिरिक्त वाहनों का संचालन किया जाएगा।
राजस्थान के सभी टाइगर रिजर्व और दूसरे संरक्षित क्षेत्रों में निःशुल्क सफारी पर्यटन को लेकर प्रधान मुख्य वन संरक्षक की ओर से निकाले गए आदेश को राज्य सरकार ने व्यवहारिक नहीं माना है। राज्य सरकार इसको खारिज करते हुए केवल संबंधित फील्ड डायरेक्टर और डीएफओ को अधिकृत करने जा रही है। बताया गया कि 14 फरवरी को निकाले गए आदेश का मामला सीएमओ तक पहुंचा। सीएमओ ने टाइगर रिजर्व में फिल्म शूटिंग पर जवाब तलब किया है। स्विमिंग की तैयारी करने वाले खिलाड़ियों के लिए अच्छी खबर है। जयपुर के सवाई मानसिंह स्टेडियम में बनाया गया राजस्थान का पहला इंटरनेशनल स्टैंडर्ड स्विमिंग पूल मार्च से शुरू होगा। इसके बाद खिलाड़ी इसमें तैयारी कर सकेंगे। जरूरत के अनुसार इस पूल को ऑल वेदर में बदला जा सकता है। यहाँ इंटरनेशनल खिलाड़ियों के बीच नए खिलाड़ियों को तैयारी का मौका मिलेगा। इसे आम व्यक्तियों की पहुंच से दूर रखा जाएगा। जयपुर के आमेर में सागर रोड पर करीब 500 मीटर अंदर ऐसा महादेव का मंदिर है जहां महादेव शिवलिंग के रूप में नहीं, शिला रूप में विराजमान हैं। यहां शिव शिला ध्यान मुद्रा में है। ये है अंबिकेश्वर महादेव मंदिर। ये शिव शिला 5000 वर्ष से भी ज्यादा प्राचीन बताई जाती है, जिसका जमींदोज होने के बाद पुनः 1000 वर्ष पहले जीर्णोद्धार कराया गया। मंदिर 14 खंभों पर टिका है। शिव मंदिर की जलहरी भूतल से करीब 22 फीट गहरी है। 25 इंच का घोड़ा इन दिनों जोधपुर के Maharaja Gaj Singh sports foundation polo ground में सबसे बड़ा आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। इस घोड़े को आयरलैंड से इंपोर्ट किया गया है। तीन साल का किंग अर्थर फैला बेला ब्रीड का है और इंडिया का इस हाइट का सबसे पहला घोड़ा है। अर्थर ग्राउंड में एक मिनट भी शांति से खड़ा नजर नहीं आता। सुनहरे बालों वाला सिर्फ 25 इंच का ये घोड़ा अपने पिछले दो पैर पर खड़ा होता है। फास्ट और एक्टिव होने के चलते ये घोड़ा बिल्कुल भी शांत नहीं बैठता। इस घोड़े का दाम तो बीएमडब्ल्यू से भी अधिक है। राजस्थान लोक सेवा आयोग ने सहायक कृषि अनुसंधान अधिकारी समीक्षा परीक्षा 2022 के छह विषयों की मॉडल आंसर की पर आपत्तियां मांगी है। आपत्ति 20 फरवरी तक दी जा सकेंगी। आयोग ने agriculture, chemistry, agronomy, plant pathology, horticulture, botany और एंटोमोलॉजी विषय की मॉडल आंसर की वेबसाइट पर जारी कर दी गई है। यदि किसी अभ्यर्थी को इन मॉडल आंसर की पर कोई आपत्ति हो तो निर्धारित शुल्क के साथ 20 फरवरी 2023 को रात्रि 12 बजे तक अपनी आपत्ति ऑनलाइन दर्ज करवा सकता है। परीक्षा का आयोजन 27 व 28 अगस्त 2022 को किया गया था। राजस्थान सरकार ने होमगार्ड के 3,842 पदों पर भर्ती निकाली है। आवेदन की तारीख को आगे बढ़ा दिया गया है। इस पद के लिए आठवीं पास उम्मीदवार राजस्थान सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अब 28 फरवरी तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। वहीं कुल पदों में से 30 फीसदी पद महिला उम्मीदवारों के लिए रिजर्व रहेंगे। सिलेक्ट होने पर होमगार्ड को प्रतिदिन छह सौ तिरानवे रुपये के अनुसार मासिक बीस हजार सात सौ नब्बे रुपये सैलरी दी जाएगी। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में आज से सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग होने जा रहा है। इस टूर्नामेंट में शामिल होने के लिए बॉलीवुड के सितारे रायपुर पहुंचे हैं। एक्टर रितेश देशमुख, सोहेल खान, आफ्ताब शिवदासानी और शरद केलकर जैसे सितारे रायपुर एयरपोर्ट पर नजर आए। इन बॉलीवुड कलाकारों के अलावा रायपुर में भोजपुरी, बंगाल, पंजाब और साउथ इंडस्ट्री के एक्टर्स भी पहुंचे हैं, जो रायपुर के क्रिकेट स्टेडियम में एक दूसरे के साथ क्रिकेट मैच खेलते नजर आएंगे।
उच्च शिक्षा को बेहतर और आसान बनाने के लिए यूजीसी ने 2022 से परीक्षा के जरिए देश के टॉप विश्वविद्यालयों में दाखिले की शुरुआत की है। इस कड़ी में अकादमिक सत्र 2023-24 में इस प्रवेश परीक्षा के लिए आवेदन प्रक्रिया राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी ने शुरू कर दी है। इसके तहत विद्यार्थी 12 मार्च तक सीयूईटी परीक्षा 2023 के लिए आवेदन कर सकते हैं। परीक्षा का आयोजन 21 मई 2023 को किया जाएगा। इस परीक्षा के जरिए छात्रों को बारहवीं के बाद डीयू, जेएनयू और बीएचयू जैसे देश के 50 केंद्रीय विश्वविद्यालयों में प्रवेश मिल सकेगा। राजस्थान सरकार ने संविदा पर काम करने वालों को नियमित करने की घोषणा तो कर दी, लेकिन वर्ष 2023-24 में बजट में आईएएस पैटर्न पर अनुभव गिना जाएगा। इस पैटर्न के हिसाब से 15 साल का अनुभव रखने से चिकित्सा एवं मेडिकल शिक्षा विभाग में चौवालीस हजार आठ सौ तैंतीस संविदा कर्मचारियों में से चौवालीस हजार से ज्यादा नियमित होने से बाहर हो सकते हैं। इस पैटर्न के हिसाब से 15 साल काम करने पर सिर्फ 5 साल का अनुभव गिना जाएगा। इससे संविदा कर्मियों का नियमित होने का सपना टूटता नजर आ रहा है। स्वामी केशवानंद राजस्थान कृषि विश्वविद्यालय bikaner की ओर से झुंझुनू जिले के कृषि विज्ञान केंद्र आबूसर को एग्री ड्रोन भेजा गया है। इससे यहाँ के किसानों को फसलों पर कृषि रसायनों के छिड़काव का प्रशिक्षण दिया जा सकेगा। साथ ही खेती में ड्रोन तकनीक को शामिल करने से होने वाले फायदे भी बताए जाएंगे। केवीके में शुक्रवार को एग्री ड्रोन से फसलों पर कृषि रसायनों के छिड़काव का प्रदर्शन किया गया। इससे पहले कार्यक्रम के मुख्य अतिथि सांसद नरेंद्र कुमार खीचड़ ने ड्रोन का बटन दबाकर केवीके को एग्री ड्रोन मिलने पर शुभकामनाएं दी। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।